नमस्कार सर।
नमस्कार सर जी।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा Updeshdas Sisodiya, गांव ऊंचा गांव, तहसील जलेसर, जनपद एटा, उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ।
सर क्या काम करते हैं आप?
पहले पुलिस विभाग में था, पुलिस विभाग के बाद में अब किसानी करता हूँ, खेती करता हूँ।
सर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
21 जनवरी 2013 को।
सर Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधनाएं भी करते थे?
जो जगत में परंपरागत जो साधना है उन्हें करता था। उसके बाद में 2001 में संत आसाराम बापूजी की शरण में गया तो उनकी बताई हुई साधना करता रहा। और करते करते जो भी मन में आत्मा में जो भी उमंगें लहरें उठती थीं तो उसका शंका समाधान नहीं हो पाता था। कई बार मैंने स्टेज के गुरुदेव की नज़दीक जाने की कोशिश करता था, बैठने की, कि मैं अपनी आवाज़ उठा सकूंगा और जो भी शंकाएं थी उनका समाधान करा पाऊंगा संत आसाराम बापूजी से। तो वो मना कर देते थे, वो जो हमने साधना भक्ति दी है, मंत्र दिए हैं, उन मंत्रों का उच्चारण करिए, उससे आपको लाभ मिलेगा। अब इस तरीके से मुझे करते करते 11 वर्ष हो गई। 11 वर्ष में किसी भी प्रकार का कोई समाधान नहीं हुआ तो मेरा मन वहाँ से हट गया। मैंने कि ये साधना निराधार गलत है। फिर मैं 2 साल के लिए शांत रहा, मैंने कोई साधना नहीं की, मैं सब बकवास है, ये झूठा संसार है। अगर किसी की शरण में जाया जाता है तो जो भी सत साधना होती है, संत महापुरुष बताते हैं तो उससे जीव को कोई न कोई लाभ मिलता है, लेकिन मुझे कोई लाभ नहीं मिला। फिर मैंने ये साधना छोड़ दी। छोड़ने के बाद में कोई भी साधना नहीं मैंने की।
तो फिर आप Sant rampal जी महाराज की शरण में कैसे आए?
टीवी पर मैं चैनल देख रहा था तो महाराष्ट्र में कथा चल रही थी। तो कथा यहाँ से उत्तर प्रदेश के अलावा जो महाराष्ट्र में होती है तो वो अच्छी लगती है मुझे, और दया भाव का, भक्ति भाव का पहले से ही था। तो कथा को देखता रहा मैं। जब उसका एंड हुआ उसके बाद में जैसे ही मैंने रिमोट से चैनल घुमाया, चेंज किया, तो अचानक चैनल की भी मुझे जानकारी नहीं थी। तो एक Sant rampal महाराज जी सादा वेशभूषा में, सफ़ेद ड्रेस में, बिना दाढ़ी मूछ के, सदग्रंथों के आधार से थोड़ा सा ज्ञान दिया, हल्की सी झलक मुझे महसूस हुई। तो मैंने सुना तो मैं बड़ा भौचक्का रह गया। मैंने कि ये कैसे संत हैं, ये कैसा ज्ञान दे रहे हैं। तो अगले दिन फिर मैंने वेट किया, इंतजार करता रहा। मैंने कि चलो आगे देखूंगा, आज तो समय निकल गया, पता ही नहीं था कि ये सत साधना पे आता है सत्संग। तो अगले दिन जब मैंने देखा तो धीरे धीरे फिर उसको मैं देखता रहा। गांव चला आया दिल्ली से, गांव वालों को सबको इनवाइट कर देता था। मैंने कि चलिए आप, मैंने कि Sant rampal महाराज जी का सत्संग आता है, तो बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते थे, सत्संग देखते थे। सभी भक्त आत्माओं की समझ में सत्संग सही आता था, समझ आता था। तो 21 जनवरी 2013 को ऐसे ही हम लोग देखते रहे तो 11 लोग हिसार बरवाला ashram यहाँ से नामदान के लिए रवाना हुए और वहाँ जाकर के हमने व्यवस्था देखी, निःशुल्क सेवा, निस्वार्थ सेवा, खाने पीने की, उठने बैठने की, रहने की सारी व्यवस्थाएं एक जैसी थीं। न कोई बड़ा है न छोटा है, समानता थी, एक सा व्यवहार, समदृष्टि वाले संत थे। अन्य संतों के यहाँ हमने जाके देखा, बैठने की आगे कोशिश की, लेकिन आगे पीछे मध्य में कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलता था और शांत कर दिया जाता था। तो इससे हमारी आत्मा बड़ी प्रभावित हुई कि यहाँ ये संत बढ़िया हैं, रहन सहन सारी व्यवस्था खाने पीने की एक सी है, निःशुल्क सेवा है। और हमने मालिक की शरण में, Sant rampal महाराज जी की शरण में जाकर के ग्यारह व्यक्तियों ने नाम उपदेश लिया।
सर, Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको क्या-क्या लाभ प्राप्त हुए?
मेरे शरीर में एक तो हार्ट पेशेंट था, जिसमें मुझे तीन अटैक पड़ चुके थे, स्मोकिंग करता था, डॉक्टर मना करते थे, लेकिन ये नहीं छूटती थी मेरी किसी भी कीमत पर। उन्होंने कि बचोगे नहीं, आप इसे त्यागिए, तुम्हें जीवन है जब तक तुम्हें चलेगी चलेगी। जब Sant rampal महाराज की शरण में पहुंचा हूं, उसके बाद में मुझे लाभ मिला कि एक मेरी पाँच एम एम की स्टोन पथरी थी पित्त की थैली में, जिसके प्रमाण पत्र अलीगढ़ जनपद में रखे हुए हैं। अल्ट्रासाउंड जामिया मेडिकल कॉलेज में कराया, होने का भी प्रमाण है। और बाद में मालिक के द्वारा बताई गई साधना, उनकी बेटे विशेष कसक के साथ में ऐसे करिए, आपकी ये पथरी नहीं रहेगी चार महीने में। फिर अपने डॉक्टर के पास जाना, दोबारा अल्ट्रासाउंड कराना, पथरी नहीं आएगी, परमात्मा दया करेंगे। तो उसके बाद जब चार महीने के बाद में मैंने भक्ति और बढ़ाई विशेष कसक के साथ की, फिर जामिया मेडिकल कॉलेज पहुंचा तो मुझे मिथ्या बोलना पड़ा कि डॉक्टर साहब मैंने की जलन होती है, जो पहले कंडीशन वही मुझे बतानी पड़ी। तो वहाँ से मुझे एक्सरा के नाम अल्ट्रासाउंड एडवाइस किया। अल्ट्रासाउंड लेकर के जब अपने नंबर की प्रतीक्षा करता रहा तो मेरा जब नंबर आया तो मैं स्ट्रेचर पर जाकर के लेट गया। डॉक्टर साहब ने बताई कि पथरी नहीं है, तो मैंने डॉक्टर साहब पथरी है मेरे, आप हर तरीके से देखिए, किसी न किसी पॉइंट से कहीं दबी पड़ी होगी। मैं एटा से चल के आया हूँ अलीगढ़ तक, तो मैंने कि इतना मेरे पास फालतू पैसा नहीं है जो मैंने कि यहाँ खाम खाई आता, आप थोड़ा गौर करें, देखें पथरी है मेरे अंदर। तो डॉक्टर साहब ने फिर दोबारा मेरे कहने के मुताबिक पथरी देखी, बोले कि बाबा पथरी आपके नहीं है। तो मैंने कि मुझे बैठ जाने दीजिए। तो जब बैठ गया तो बैग से मैंने निकाल करके पहले वाला जो अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट मैंने दिखाई, मैं डॉक्टर साहब देखिए ये आपके यहाँ का ही है। तो बोले कि हाँ ये हमारे यहाँ का जामिया मेडिकल कॉलेज का ही अल्ट्रासाउंड है। बोले कि बाबा लेटिए, पथरी है तो आपके। तो दोबारा फिर लेटा दिया। तो उस रूम के अंदर तीन डॉक्टर थे सीनियर्स, तीन स्ट्रेचर थी।
और जूनियर डॉक्टर साहबान थे। तो तीनों डॉक्टर साहब ने उन दोनों अपने साथियों से कहा, उनकी ये बाबा हैं, इनके मैंने चेक कर लिया, पथरी नज़र नहीं आ रही और इस अल्ट्रासाउंड के अंदर पथरी है। तो उस पथरी को देख करके डॉक्टर भी बहुत चक्के हुए, तीनों ही स्टेज से छोड़ के अपने अपने रोगियों को मेरे पास आ गए। उन्होंने सभी ने मुझे बारी बारी से चेक किया। लास्ट में डॉक्टरों ने कहा कि बाबा आपने दवा क्या खाई थी इस पथरी की? तो मैंने की दवा तो इसमें मृतलोक में है ही नहीं इस पथरी की। आप ही बताइए डॉक्टर साहब, जब आप प्रैक्टिकल आप करते हैं, थ्योरी आप पढ़ी है आपने, तो इसकी दवा क्या है? शेष जीवन में इस प्रचार में निकाल दूंगा कि इसकी दवा ये है। तो उनकी फिर भी तो, तो मैंने फिर थोड़ा सा अज्ञानी होने के नाते मैंने ये कह दिया कि राम त्रेता वाली बात बता दी कि रावण की कस्टडी में सारे हमारे इष्ट देवता थे और रावण की मृत्यु के बाद में सारे बरी हो गए वहां से। अब जिस जीव ने जिस इष्ट को, देव को अपनी इष्ट मान लिया, शरण गहली, वो उनकी सेवा करने लगे। लेकिन मैं इनकी डॉक्टर साहब सेवा नहीं करता हूँ, मैं एक की सेवा करता हूँ। एक है साधे सब सदे और सब साधे सब जाए, माली सींचे मूल को फूले फले अगाए। क्या मतलब? इनकी साधना चैनल पर Sant rampal महाराज जी का सत्संग आता है, उसे देख, देखें आप, समय निकाल करके देखें। और बहुत सारी पुस्तकें Sant rampal महाराज जी की, इन पुस्तकों को आप देखें, मंगवाएं। निःशुल्क सेवा, फ्री सेवा है। Sant rampal महाराज जी जन जन तक अपना ज्ञान, पुस्तकें घर घर तक भिजवा रहे हैं। और वहां से मैं, मुझे कुछ रोगी थे, रोगी पूछने लगे कि बाबा आपकी ये कैसे समाप्त हुई? मैंने कि भैया ऐसे ऐसे समाप्त हुई है। Sant rampal महाराज जी से जो मैंने नाम दीक्षा ली है, जो उनकी बताई हुई भक्ति करता हूँ, उस भक्ति में इतनी शक्ति है कि श्रद्धा पूर्वक आप दृढ़ता के साथ में निर्द्वंद होकर के भक्ति करेंगे तो जितने भी मृतलोक में भयंकर से भयंकर रोग हैं उन वो सारे ही पलायन कर जाएंगे। लेकिन मेहनत हमको करनी पड़ेगी। हमारे शास्त्रानुकूल जो साधना भक्ति है उस पर दृढ़ता रहिए और Sant rampal महाराज जी के बताए हुए आदेशानुसार उन नियमों का फॉलो करिए। और लाभ मुझे मिले कि मेरा पूरा परिवार Sant rampal महाराज जी की शरण में था। मेरी पुत्र वधु परिवार दिल्ली में रहता है, तो मैंने फोन करके, कॉल करके बता दिया मैंने कि परमात्मा वो Sant rampal महाराज जी का सत्संग साधना चैनल पर आता है, बेटी कम से कम इस साधना चैनल को देखो।
और समझ में आ जाए तो संत रामपाल महाराज की शरण में विद परिवार के जाओ। तो जब बेटी शिक्षित थी, पढ़ी लिखी थी, धौलपुर टॉप किया था, तो इन्होंने सत्संग संत रामपाल महाराज जी का सुन रखा था, आशीर्वाद भी ले रखा था और इस बेटी की पुत्रवधू की दिल्ली के लिए वापसी थी। जब मैं आश्रम में पहुंच गया तो कॉल करके बताया कि पापा जी हम आश्रम से जा रहे हैं, सत्संग सुन लिया, आशीर्वाद ले लिया। तो मैंने कहा ठीक है आप जाइए, संत रामपाल महाराज जी की निःशुल्क सेवा, बसें लगी हुई थी आश्रम से जींद स्टेशन तक के लिए, उसमें संत रामपाल महाराज की गाड़ियों में मैंने अपनी अठारह वर्ष की वृद्ध माँ है, ये जब बच्चों के उद्देश्य से भेजी थी। मैंने कहा चलो ये बच्चों की केयर कर लिया करेंगी। तो पुत्र वधू, पुत्र और नाती नातनी और अपनी माँ को, इनको सबको मैंने बस में बैठा दिए। संत रामपाल महाराज जी के में स्टेशन आ गए और दिल्ली के लिए रवाना हुए और दिल्ली की तरफ से बठिंडा की ओर जाने वाली गाड़ी में और स्लो गति से जा रही थी, उसमें अपने बेटे को बैठा दिया, सात माह का था। उसके बाद अपनी दादी को लेके चढ़े और पुत्र वधू अपनी बेटी को, बच्चे के साथ की बेटी थी, उसको लेकर के चढ़ी और प्लेटफार्म समाप्त हुआ, वहां तक ये पूरा परिवार गिर गया, बच्चा और गाड़ी स्टेशन से जा चुके। तो कुछ देरी के बाद जब इनको होश आया तो उनकी हमारा बच्चा चला गया, गाड़ी भी चली गई, अब बच्चा कैसे आएगा। तो संत रामपाल महाराज जी स्वयं रूप में बच्चे को गोद में लेते हुए प्लेटफार्म पर आते हुए दिखाई दिए, इनके पास पहुंचे और कहा कि मैं अभी अभी आश्रम से आ रहा हूँ, ये अपना बच्चा लीजिए, मैं अभी अभी आश्रम से आ रहा हूँ, ये अपना बच्चा लीजिए। और बच्चा दे करके संत रामपाल महाराज जी और प्लेटफार्म से ही अदृश्य हो गए। और माता है हमारी अठारहवें वर्ष की, उनको पैरालिसिस की शिकार हुई। तो हमने तो देहाती भाषा में ये सोचा था कि सद गर्म की वजह से ये आवाज़ चली जाती है, तो आवाज़ के लिए गर्म पानी का इस्तेमाल किया गया, फिर उससे कोई रिलीफ नहीं मिली। थैला छाप डॉक्टरों से दवा दिलवाई, उससे भी कोई कामयाबी नहीं मिली। तो जाके गले वाले डॉक्टर से आगरा उनका चेकअप कराया गया, तो उन्होंने की इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन के अलावा फिर वो उन्होंने दवा दी, तो उस दवा से भी कोई रिलीफ नहीं मिला। फिर जामिया मेडिकल कॉलेज लेकर के पहुंचा, तो इस समय को कम से कम लगभग एक महीना का समय हो गया। एक महीना में जो वृद्ध माता जी के पार्ट से वो फंक्शन काम करना छोड़ गए। सभी गांव वाले ये कहते थे कि अब नहीं बचेंगी, मृत्यु हो जाएगी और वापस नहीं लौटेंगे। तो मैं यही कहा गया, मैंने इनको कुछ नहीं होगा, ये सशरीर आएंगे वापस। अभी मालिक संत रामपाल महाराज जी की साधना करेंगी, भक्ति करेंगी दृढ़ता के साथ में। तो अलीगढ़ जामिया में जाकर के जब उनका एमआरआई हुआ तो एमआरआई में इनके आहार और श्वास नली के बीच में एक गांठ बताई गई। उस गांठ का मैंने परीक्षण नहीं कराया गया, उसके दबाव के कारण पैरालिसिस की शिकार हुई। आज चलने फिरने में स्वस्थ हैं। Sant rampal महाराज की शरण में साधना भक्ति करने से ही स्वस्थ हैं और अठारहवें वर्ष की हो चुकी। रोजाना नित्य साढ़े तीन बजे खड़ी हो जाती हैं चारपाई से, अपने नित्य नित्य क्रिया से फारिग होकर के Sant rampal महाराज जी की साधना करती हैं। नियमित हार्ट की प्रॉब्लम थी मुझे, मैंने संजय प्लेस में डॉक्टर सी आर रावत थे, आगरा हार्ट सेंटर, उन्हीं के जहाँ मेरा हर प्रकार का इलाज ट्रीटमेंट चलता था। तो उन्होंने सारे जांचे वाँचे करने के बाद बता दिया कि वो लोग बाईपास सर्जरी होगी और इतने परसेंट आपका ब्लॉक हो चुका है। इंडोस कॉपी की गई गले के द्वारा, जो अंदर से फोटो खींचे जाते हैं, तो पूरा ही बाल इंजर्ड था, जख्म थे। उसके बाद में उन्होंने मुझे परहेज भी बताए, दवा भी बहुत वर्षों तक खाई, लेकिन मैंने उनकी बातों पे गौर नहीं दिया और यही मेरे अंदर उथल पुथल मची रहती थी कि कहीं न कहीं सिस्टम में कोई गड़बड़ है। किसी भी संत महापुरुष की शरण में जाओ, वो अपना अपना ज्ञान देते हैं, बताते हैं, लेकिन उससे भी कोई रिलीफ नहीं मिली। जब Sant rampal महाराज जी की शरण में आने से मैं आज आपके समक्ष स्वस्थ खड़ा हूँ, ठीक हूँ, निरोग हूँ। शराब बीड़ी बहुत पीता था, मैंने रिकॉर्ड बनाए हैं, आज भी गांव में कोई भी व्यक्ति बता सकता है कि चौबीस चौबीस घंटे मदरा पी है लेकिन नशा नहीं हुआ। बीड़ी दस दस ग्यारह ग्यारह बंडल पी जाता था, दस रुपए का जो आता है पाँच सौ दो का। लेकिन Sant rampal महाराज की शरण में जाने के बाद में पलायन हो गए, बिल्कुल ही इच्छा जागृत नहीं हुई। क्या नाम है, जब उनसे नाम दीक्षा प्राप्त करने के बाद में कि मैं नशा करता था, आज कतई ही नहीं करता हूँ, बिल्कुल स्वस्थ हूँ। इतने लाभ मिले तो सभी भारतवासियों से मेरा हाथ जोड़ करके प्रार्थना है कि जो जिन बीमारियों से जूझ रहे हैं या साधना गलत करते हुए भी उन्हें किसी प्रकार का कोई लाभ नहीं मिलता है, तो Sant rampal महाराज जी की शरण में जाएं, उनकी पुस्तकें मंगवाएं, उनके बहुत सारे चैनलों पर उनका मंगल प्रवचन आते हैं, उन्हें बागौर ध्यानपूर्वक सुनें और अपना आत्म कल्याण कराएं। जब तक जीवन है तब तक यहाँ सुखी रहें, उसके बाद में मोक्ष को, मोक्ष के भी अधिकारी बने।
सर, पहले आपने बहुत सारी भक्ति साधनाएं की, फिर आपने 11 साल तक श्री आसाराम बापू जी की बताई हुई भक्ति साधना की, फिर आप श्री Sant rampal जी महाराज की शरण में आए और भक्ति साधना कर रहे हैं। तो सर, सवाल ये है कि आपने जो भक्ति साधना की उससे आपको कोई लाभ नहीं हुआ, लेकिन श्री Sant rampal जी महाराज की शरण में आने के बाद आपको लाभ हुए। तो सर, Sant rampal जी महाराज की भक्ति साधना में ऐसी क्या बात है?
Sant rampal महाराज जी की जो साधना है, शास्त्रानुकूल साधना है, तो शास्त्र विधि के अनुसार जो भी जीव आत्माएं संत रामपाल महाराज जी के बताए हुए मार्ग पे चलते हैं, नियमों को पालन करते हैं और सद्भक्ति करते हैं, निर्द्वंद होकर भक्ति करेंगे, साधना करेंगे तो एक हजार एक परसेंट लाभ मिलेगा। इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेह नहीं है।
Sant rampal जी महाराज से नाम दीक्षा कैसे प्राप्त की जा सकती है?
संत रामपाल महाराज जी के बहुत सारी बुकें मैंने बताई, बहुत सारे विभिन्न चैनलों पर सत्संग आते हैं, उनमें उनके नंबर आते हैं आश्रमों के, और स्टेट वाइज, जिले वाइज, तहसील वाइज सत्संग भी चलते हैं। और सत्संगों में नीचे पट्टी आती है, पट्टी पे कॉन्टैक्ट नंबर है आश्रम के, उन आश्रमों के नंबर पे किस कोई भी नंबर लेकर के आप अगर कॉल करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा, माकूल संतुष्ट किए जाओगे। आप किस संबंध में बात करना चाहते हो, पुस्तक मंगवाना चाहते हो या जुड़ना चाहते हो तो निःशुल्क नाम दान दीक्षा सब कुछ आपको मिलेगी।
धन्यवाद सर।
सत साहेब।